tiger shroff की एक नई फिल्म आ रही है।
ये फिल्म भी उन्हीं की तरह है।
और उस फिल्म का नाम screw dheela है। वैसे ये अनाउंसमेंट वीडियो 3 मिनट की है। वैसे इसको टीजर, ट्रेलर, क्लाइमेक्स और मूवी भी कह ही सकते हैं, क्योंकि पूरे मूवी में टाइगर यही सब तो करने वाले हैं। जहां स्टार्टिंग में इस वीडियो में दिखाया जाता है टाइगर एक चेयर पे बैठे हुए हैं और उनके हाथों में हथकड़ी लगी हुई है और वो बोलते हैं,
Sir, I am PT teacher from India, Akhilesh Mishra. आपको कोई गलतफहमी हुई है सर।
और पीछे से एक लड़की चिल्लाती है, जॉनी। वैसे उसका फेस दिखाया तो नहीं जाता है, लेकिन खबरें ये है कि इस फिल्म में टाइगर के साथ rasmika manddana नजर आने वाली हैं और वो इसी फिल्म से बॉलीवुड में डेब्यू कर रही हैं। और उस लड़की की आवाज सुनने के बाद टाइगर का वही पुराना एक्शन मोड ऑन हो जाता है और फिर क्या, वो सारे गुंडों को पेल देते हैं। और उनके एक्शन देख के यही लगता है कि टाइगर की वही पुरानी घिसी पिटी कोई फिल्म चल रही हो। मतलब उनकी फिल्मों में तो कुछ नयापन देखने को मिल ही नहीं रहा है। टाइगर का हुलिया जैसे पिछले फिल्मों में रहता था और जो एक्शन वो अपनी पहले की फिल्मों में करते थे वो सब कुछ तो सेम ही लगता है और यही सब इस फिल्म में भी देखने को मिलने वाली है। ना इमोशन चेंज हो रहा है, ना एक्शन चेंज हो रहा है, बस फिल्मों का नाम चेंज कर लिया है इन्होंने।
सबको आती नहीं, मेरी जाती नहीं।
वैसे इस फिल्म को शशांक खेतान डायरेक्ट कर रहे हैं और ये फिल्म 2023 में देखने को मिलेगी।